नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही खास टॉपिक के बारे में, यानी कि चाहे कैसा भी चश्मा कितने भी नंबर का आपको चढ़ा हो वो उतर जाएगा, चाहे कैसा भी दाद हो वो ठीक होगा, निःशुल्क। जी हाँ, वो भी बिना पैसे के। तो आइए आज हम सभी इसी बारे में जानते हैं। आपको मुंह की लार का महत्व बता रहा हूँ मैं। जी हाँ, सभी उपाय रात में सोने से पहले आपको ये करना है। करना क्या है कि रात में जब भी आप सोने जाएं तो ब्रश करके जाएं। खाना खाने के बाद आप जब सोने जाते हैं तो ब्रश करके जाएं। ब्रश करने के बाद आप सोएं। सुबह उठने के बाद आपको जो मुंह में लार बना हुआ होगा उसको वेस्ट नहीं करना है, यानी कि थूकना नहीं है। ये लार बहुत ही कीमती होता है, सर्वोत्तम दवा है, ये अमृत के समान होती है, जिसकी बदौलत आप कैसा भी चश्मा चढ़ा हो, कितने भी नंबर का, उसे उतार सकते हैं। किसी भी प्रकार का दाद खाज हो उसे दूर कर सकते हैं। और ये लार बाज़ार में नहीं मिलती है, सभी के मुंह में भगवान ने उपहार स्वरूप दी हुई है। तो आइए जानते हैं लार के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं आपके जीवन में। जी हाँ, यदि किसी भाई बहन के आँखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं, वो सुबह में मुंह की लार से मालिश करें धीरे धीरे, तो ये काले घेरे ठीक हो जाएंगे। लेकिन प्रयोग एक से दो महीने तक करना पड़ेगा, ध्यान से इस बात का ध्यान रखें, लेकिन काले घेरे इससे गायब हो जाएंगे। जिनको भी चाहें, जितने भी नंबर के मोटे चश्मे लगे हों, वे भाई बहन सुबह उठकर पानी का कुल्ला किए बिना जो लार रात भर में इकट्ठी हुई हो वो आंखों में काजल या गुलाब जल की तरह लगा लें। यह आप रात को सोते समय और सुबह पाँच बजे उठकर बेड पर लगाए, ताकि मुंह एक से दो घंटे बाद धोएं तो लार का अपना कार्य पूरा हो सके। यकीन मानिए यह प्रयोग अद्भुत चमत्कारिक है। श्री राजीव दीक्षित जी ने भी बताया हुआ है इस बारे में कि कैसा भी चश्मा हो इससे उतर जाता है। ये शत प्रतिशत लाभकारी साबित होता है आप सभी के लिए। जी हाँ, तब तक आपको इस प्रयोग को जारी रखना पड़ेगा जब तक कि आपके चश्मे का नंबर घटते घटते ख़त्म ना हो जाए। जी हाँ, जब शून्य पर आ जाए तब आप चश्मे को उतार करके फेंक दीजिए और लार को लगाना भी आप बंद कर सकते हैं। जी हाँ, लार का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। लार से तो आंखों की रोशनी सिक्स बाई सिक्स हो जाती है। आप जानते हैं कि जब भी आप जाते हैं फौज वगैरह में भर्ती के लिए तो आइज़ लेवल मांगा जाता है सिक्स बाई सिक्स, वो हो जाती है इससे। डायबिटीज़ के रोगियों को जहां चोट लगी है वहां सुबह की लार लगाएं, घाव भरने लगेगा। जिन लोगों के जलने से शरीर के किसी भी भाग में कोई दाग हो और नहीं जा रहा हो, वे इस लार की मालिश करें, दाग त्वचा के रंग का होने लगेगा। जी हाँ, ये दावा है। जिन लोगों के दांत हो गए हैं वे भी इस लार को प्रतिदिन सुबह उठते ही बिना कुल्ला किए रात भर की इकट्ठी मुंह की लार लगाएं, दांत देखते ही देखते छूमंतर हो जाएगा।
ऐसी कई बीमारी का इलाज है ये मुंह की लार। आइए जानते हैं मुंह की लार के बारे में कि क्या-क्या लाभ होता है। मुंह की लार में टाइलिन नामक एंजाइम होता है जो हमारी पाचन क्रिया को बढ़ाता है। जो मित्र गुटखा खाते हैं या थूकते रहते हैं, धीरे धीरे ये लार बनना उनके मुंह में बंद हो जाता है और मुंह के कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। इस लार का पीएच मान 8.3 होता है और आप ये सभी सुबह जो टूथपेस्ट करते हैं वो करना बंद कर दें, क्योंकि इससे लार को हम थूक देते हैं। इसके स्थान पर नीम या बबूल की दातुन करें। ये दातुन करने से लार सर्वाधिक लार बनती है और जिससे दातुन किया उस भाग को काट कर निकाल दें और पानी में भिगो कर रखें। अगले दिन फिर उसी दातुन के अगले हिस्से को प्रयोग में आप ले सकते हैं। ये बहुत ही फायदेमंद औषधि है। यानी कि सुबह के लार को आपको करना क्या है, मुंह में जब हो कुछ ना करना हो तो भी आप सुबह एक गिलास पानी पीजिए या एक लोटा पानी पीजिए अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग। वो भी घुट घुट के आपको पानी पीना है, यानी कि मुंह में जो लार है उसको घोल घोल करके पेट में ले जाना है। ये बहुत ही कारगर और फ़ायदेमंद साबित होगी आप सभी के लिए। यह बहुमूल्य जानकारी जनहित में यानी कि समाज सेवा के लिए आप सभी के लिए दी हुई है। बहुत फ़ायदेमंद औषधि है, इसका लाभ आप उठा सकते हैं अपने सूझबूझ के साथ। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।